सभी भक्तों को मेरा सादर जय श्री कृष्ण। प्रेम से बोलिए जय श्री राधे। आइए हम आज के स्वाध्याय पाठ में प्रवेश करते हैं। पाल जी को प्रणाम करके और करके वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आइए हम आज प्रथम स्कंद के छठवें अध्याय में प्रवेश करते हैं। में नारद जी के पूर्व जन्म का शेष वृत्तांत का वर्णन सुनते हैं। श्री सूत जी बोले, हे शौनक जी, जब नारद जी ने अपने पूर्व जन्म की कथा वेद व्यास जी से इस प्रकार कही, तब उन्होंने कहा कि हे देवर्षि, उन साधुओं के चले जाने पर आपने अपना शेष जीवन किस प्रकार व्यतीत किया? नारद जी बोले, हे व्यास जी, उस समय मेरी अवस्था अत्यंत छोटी थी। मेरी माता के मैं एक ही मात्र ही पुत्र था, प्यार से पालती थी। मैं भी उसी के आश्रय पर था। मेरी माता पराधीन व निर्धन दासी थी, वह मेरे लिए कुछ कर नहीं सकती थी। मैं अपनी माता के साथ उसी बस्ती में रहने लगा। एक दिन सांप के काटने से मेरी माता का देहांत हो गया। मुझे माता की मृत्यु से तनिक भी दुख का अनुभव नहीं हुआ। इसे भगवत इच्छा समझकर मैं प्रसन्न ही हुआ। फिर उत्तराखंड की ओर चल दिया। हे व्यास जी, उत्तराखंड की ओर मार्ग में अनेकों वन पर्वत आदि को पार करने लगा। अनेक प्रकार के रंग बिरंगे पुष्पों और फलों से लदे हुए वन देखे, ग्राम नगर आदि देखे, किंतु मैं बढ़ता ही गया और एक सघन वन में जाकर एक नदी मिली। वहाँ बड़े भयंकर वन वन्य जंतु निवास करते थे। मुझे प्यास भूख ने सताया। नदी का जल पानी पीकर मैंने शांत किया और एक पीपल के वृक्ष के नीचे आसन लगाकर भगवान के उसी विग्रह का ध्यान करने लगा जिसका वर्णन उन महात्माओं ने किया था। मुझे भगवान के प्रति प्रेम और भक्ति तो पहले ही से थी। उनकी कृपा हुई और दर्शन प्राप्त हुए। मैं आनंद विभोर हो गया। मेरे नेत्रों से अश्रु गिरने लगे। आनंद में डूब गया, किंतु वह श्री विग्रह तुरंत ही लीन हो गया। मेरा हृदय घबरा उठा। मैं बार बार उन भगवान के श्री विग्रह के दर्शनों का प्रयत्न करने लगा, किंतु अतृप्त सा ही रह गया। बार बार लालसा करने लगा। तब भगवान की मधुर वाणी हुई कि हे भक्त, तुझे इस जन्म में मेरे साक्षात दर्शन पुनः नहीं मिल सकते। एक बार दर्शन हो गए, इस जन्म में तू मेरा भजन करते हुए अपना जीवन व्यतीत कर, तब दूसरे जन्म में तुझे मेरा परम पद प्राप्त होगा और मेरा पार्षद बनकर रहेगा। मेरी कृपा से तू अपने उपार्जित ज्ञान को कभी नहीं भूलेगा। मेरे प्रति यह प्रेम कभी नहीं टूटेगा। तुझे अपने इस जन्म की स्मृति सदा बनी रहेगी। इतना कहकर भगवान चुप हो गए। मैं भी अपने जी, शेष जीवन को काल की प्रतीक्षा में व्यतीत करने लगा। अंत समय पर एक विद्युत सी कौंधी और मैंने अपना पंचभौतिक शरीर त्याग कर भगवान के पार्षदों का पद प्राप्त कर लिया। हे व्यास जी, कल्प के अंत में जब प्रलय होने लगी और ब्रह्मादि सभी भगवान के शरीर में प्रवेश करने लगे, तब मैं उनके मुख द्वार से भगवान के शरीर में प्रवेश कर गया। जब एक सहस्त्र चतुर्युगी व्यतीत होने पर ब्रह्मा जगे, तब उनके शरीर से मरीच आदि ब्रह्मर्षि उत्पन्न हुए। उनके साथ मैं भी उत्पन्न हुआ। तभी से मैं भगवत कृपा से संपूर्ण लोकों में विचरण करता हूँ। उन्हीं भगवान का मैं कीर्तन करता हूँ। यह वीणा भी उन्हीं भगवान ने मुझे दी है। अब भगवान मेरे बुलाने पर मुझे तुरंत दर्शन देते हैं। हे व्यास जी, यह मेरा पूर्ण अनुभव है। भगवान के चरित्रों का गायन तथा कीर्तन ही संसार सागर को पार करने की नौका है। यम, नियम, संयम और तप यज्ञादि से ऐसी शांति प्राप्त नहीं होती है जैसी bhagwat katha श्रवण कीर्तन से प्राप्त होती है। हे व्यास जी, जो आपने मुझसे कहा उसका मैंने सही निरूपण कर दिया। अब मुझे जाने की आज्ञा दीजिए। इतना कहकर नारद जी वीणा बजाते हुए लोक भ्रमण के लिए चल दिए। तब व्यास जी सोचने लगे कि देवर्षि नारद धन्यवाद के पात्र हैं, जो लोकहित के लिए अपना जीवन अर्पण कर चुके हैं। वीणा पर भगवान का कीर्तन करके इस त्रिताप संतप्त जगत को सर्वदा सुख शांति प्रदान करते हैं। इसी के साथ छठवां अध्याय समाप्त होता है। कल हम सातवें अध्याय में प्रवेश करेंगे। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। मंदारमाला कृपालकाले कृपालमाला च शेखराले दिगंबराय च दिगंबराय नमः शिवाय च नमः शिवाय। बोलिए बाल कृष्ण लाल की जय, लड्डू गोपाल की जय, भागवत महापुराण की जय। आप सभी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके राधे राधे जरूर लिखिए। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।